आप सभी को नमस्ते। मेरा नाम है राजेश। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि मेडिटेशन के थ्रू आप कैसे जो आपकी लाइफ की जो प्रॉब्लम्स हैं उसको कैसे टोटली अपनी लाइफ से रिमूव कर सकते हैं। तो पहले तो इस वीडियो का पर्पज़ है कि फोकस, कि आप कैसे फोकस कर सकते हैं अपनी लाइफ के अंदर जो भी आप, आप काम कर रहे हैं, चाहे वो स्टडी है, चाहे आपका जॉब है या आपका बिजनेस है, ये सब पे वर्क करता है टोटली, ठीक है। अब मैं आपको तीन चार स्टेप में आपको समझाऊं जो भी पॉइंट्स हैं, ये जो मेरा एक्सपीरियंस है, जो मैंने जो देखा है अपनी लाइफ में और कैसे मैंने उनको अपनी लाइफ से रिमूव करा है, उसके बिहाफ में आपके साथ जो है शेयर करूँगा। ये सबके डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू हो सकते हैं, ठीक है। तो जो सबसे पहला है हेल्थ, यानी कि हम क्या खाते हैं, जैसा खाएंगे अन्न वैसा होगा मन। बहुत ही ईजी ये आपने कहावत है सुनी होगी। तो खाना क्या है, खाना क्या है मतलब एज सात्विक, हमें बिल्कुल जो सात्विक खाना होता है बिल्कुल हल्का। पहले के जो टाइम में जो आदमी होते हैं वो ज़्यादातर दलिया या रोटी जो भी है अपना सादा, जिसमें कम मसाले हों, जो कम गर्म हो, वो आपको खाना है। बाकी आपका जितना हो सके घर का ही खाना खाएं, क्योंकि आप देखते हैं जो कॉर्पोरेट लाइफ है उसके अंदर जो वहाँ के जो लोग हैं रात को लेट सोते हैं, जिसके फास्ट फूड वगैरह ज़्यादा कंज्यूम करते हैं। तो इसके लिए थोड़ा कम पॉसिबल, लेकिन हो सके तो जितना पॉसिबल हो सके तो अपना घर का खाना खाएं, ठीक है। और जो सेकंड स्टेप है वो है रूटीन। कि आपको रूटीन क्या है। आप देखते हैं कि जो गवर्नमेंट जॉब करते हैं या फिर जिनका बिजनेस है या जो आजकल जो पढ़ रहे हैं बच्चे, तो वो तो सही टाइम पे सो सकते हैं, उनका तो कोई इशू नहीं है। लेकिन जो मेन प्रॉब्लम है कॉर्पोरेट की, जो काफ़ी लेट सोते हैं, ग्यारह बारह एक बजे तक जो सोते हैं, जिनके पेरेंट्स हैं वो खुद ही बारह एक बजे तक सोते हैं, तो उनके जो बच्चे हैं वो अपने आप ही उनके साथ में लेट सोते हैं, जिसके क्या होता है बच्चों पे भी एक गलत इफेक्ट जाता है। और जो सुबह है, जो फ्रेश एयर है वो भी नहीं ले पाते हैं, जो है सात आठ नौ काफ़ी लेट उठते हैं वो, वो बच्चे भी और उनके पेरेंट्स भी। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जिस जो जिनकी नाइट जॉब वगैरह है उनके लिए तो एक सेपरेट वीडियो में आपको समझाऊंगा उसका रूटीन क्या होना चाहिए। जो बाकी जो बाकी के जो लोग हैं उसको जो है मैक्सिमम से मैक्सिमम आठ नौ बजे के आसपास सो जाना चाहिए, क्योंकि वो जितना जल्दी सोते हैं उतना ही वो जल्दी उठ सकते हैं। अगर आप जल्दी सोएंगे तो सुबह आप लगभग पाँच छः बजे तक तो आपको उठ जाना चाहिए, क्योंकि छः बजे के बाद तो फिर काफ़ी लेट हो जाता है। अगर इतना आप उठते हैं तो आपके जो हेल्थ पे है, कुछ समय के बाद आप खुद ही आपके जो झुर्रियाँ वगैरह हैं या आपके जो हेयर फॉल है, बहुत सारी जो चीज़ें हैं ऑटोमेटिकली आप देखेंगे एक इंक्रीज़ हो रही है, आई साइट वगैरह भी, स्किन ग्लो करती है और भी बहुत सारी चीज़ें, आप एक एनर्जेटिक फील करते हैं पूरे दिन के अंदर। और दूसरा आप देखेंगे आप जो स्टेट ऑफ माइंड है बिल्कुल ही आप काम फील करेंगे पूरा दिन। और ये वो चीज़ें हैं जो मैंने भी एक्सपीरियंस करी हैं और जो आप देखोगे दर्शन वगैरह के अंदर, योग के अंदर भी आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, अब जो जो तीसरा स्टेप है ब्रीथिंग। काफ़ी लोगों ने सुना है मेडिटेशन के अंदर भी हम breathing as a inhale exhale इन पे फोकस करते हैं अपने जो माइंड का। तो ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप पूरे दिन काम करते हैं और खाली भी बहुत समय, ऐसा समय आता है कि आप खाली रहते हैं कुछ समय के लिए, तो उस समय आपको अपने ब्रीथिंग पे ही ध्यान देना है। ठीक है, जितना ज़्यादा आप ध्यान अपनी ब्रीथिंग पे देंगे, जो ऑटोमेटिकली है, जो आपका जो फोकस है ऑटोमेटिकली आप देखें आपके जो आसपास एनवायरनमेंट है उसी पे ज़्यादा ध्यान रहेगा आपका। चाहे आप जो भी काम करें, चाहे स्टडी कर रहे हैं या आप कुछ खाना बना रहे हैं या आप ऑफिस जा रहे हैं या आप गाड़ी चला रहे हैं, जो भी आप कर रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली आपका प्रेजेंट में माइंड आ जाएगा। तो फोकस ये तो मस्ट है जितना हो सके, क्योंकि आप डेली रूटीन के अंदर इसको फॉलो करें, ये काफ़ी प्रैक्टिस के बाद ये चीज़ें आपको देखने को मिले, इनका रिजल्ट देखने को मिलेगा। प्रैक्टिस में आपको काफ़ी समय भी लग सकता है, लेकिन इसको आप करते रहेंगे तो आप इसके बेनिफिट कुछ समय में ही देखना स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, और जो लास्ट स्टेप है कि मेडिटेशन तो मस्ट है, लेकिन ये वाले स्टेप मैं आपको बता रहा हूँ जो मेडिटेशन नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि जो अगर मेडिटेशन आप कर ही लेते हैं तो उसके साथ में अगर ये कर दें तो काफ़ी बेनिफिट आपको देखने को मिलेंगे। अगर आप मेडिटेशन नहीं करें तो इनको फॉलो करें जो स्टेप्स मैं आपको बता रहा हूँ। लिव इन प्रेजेंट, जो चौथा स्टेप हमारा लिव इन प्रेजेंट है कि जितना ज़्यादा हो सके अपने माइंड को आप प्रेजेंट में रखें। ये ना सोचे फ्यूचर में क्या होने वाला, कि हमें कल की प्लानिंग ना करें, कल क्या करना है। जो मेन चीज़ें हैं जो आपको करनी है कि जो मस्ट है उसके बिना काम नहीं चलेगा कि हमें कल ये करना है, जो भी हमारा अलार्म वगैरह फिट करना है, जो सेट करना है, वो आपको खुद ही देखना है। वो तो ज़रूरी है, वो उतना तो सोचना है ही, लेकिन जो एक ट्रैश जिसको हम बोलते हैं, जो कूड़ा कचरा बोलते हैं, वो दिमाग के अंदर नहीं लाना है। फालतू की चीज़ें आपको दिमाग के अंदर नहीं रखनी है, क्योंकि जितना ज़्यादा आप कम रखोगे, जितना ज़्यादा आपका थॉट प्रोसेस जितना कम होगा, तो ही आप अच्छे से फोकस कर पाओ किसी भी चीज़ पे। ये बहुत ज़रूरी है। जो चारों स्टेप हैं वो मैंने आपके हिसाब से बताएं, क्योंकि हो सकता है कि किसी का वर्कलोड ज़्यादा होता है, किसी किसी का किसी का बिजनेस में ज़्यादा वर्कलोड होता है, जो लेट्स होते हैं, तो जिसके लिए पॉसिबल नहीं है तो ठीक है, वो कोशिश करे कि मेडिटेशन करे। ठीक है, ये जो चार स्टेप मैंने बताए कि रूटीन और जो भी आप भोजन खाते हैं वो, तीसरा लिव इन प्रेजेंट और है चौथा ब्रीथिंग, इन चारों को आपको फॉलो करना अगर आप मेडिटेशन नहीं करते हैं। ठीक है, अगर आप मेडिटेशन करते हैं और उसके साथ में ये करें तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट आपको देखने को मिलेगा। अगर आप इसको फॉलो नहीं करते, सिर्फ आप आपके समय सिर्फ मेडिटेशन का ही टाइम है, तो फिर मेडिटेशन से आपको काफ़ी कुछ जो ये प्रॉब्लम्स हैं कम देखने को मिलेंगी। इस चारों को अगर रिटर्न नहीं फॉलो भी कर पाते तो मेडिटेशन काफ़ी हेल्पफुल है आपके लिए। तो ये जो वो स्टेप हैं जो मैंने एक्सपीरियंस करे हैं, बाकी कुछ ऐसी चीज़ें हो सकते हैं सबने अपने एक्सपीरियंस से अलग अलग चीज़ें शेयर करी होंगी, तो वो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, तो मैं उसको कंसिडर करूँगा। हो सकता है कि मैंने मिस भी कर दियो। तो आप सभी को धन्यवाद इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए। आप सभी को नमस्ते।